YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
BHANIWALA में पूर्व मुख्यमंत्री HARISH RAWAT ने निकाय चुनाव के अध्यक्ष पद की प्रत्याशी सुमित्रा मनवाल के लिए जनसभा को संबोधित किया। अपने संबोधन में पूर्व सीएम ने बीजेपी पर जमकर हमला बोला। HARISH RAWAT ने कहा कि बीजेपी ने अच्छे दिन आने का वादा किया था। हाँ, अच्छे दिन तो आए हैं और वो ये हैं कि जो गैस सिलेंडर चार सौ रुपये का होता था, आज वो एक हज़ार का मिल रहा है। जहां बुजुर्ग, महिला, विधवा और किसानों के लिए कई पेंशन कांग्रेस सरकार ने चलाई थी, आज बीजेपी सरकार ने उसको बंद कर दिया है। तो साफ तौर पे कह सकते हैं कि जनसभा को संबोधित करते हुए हरीश ने सीधे बीजेपी पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि बीजेपी के चलते कोई विकास नहीं हुआ है। कांग्रेस ने जो विकास किए थे उनमें जो पेंशन बुजुर्ग महिलाओं और विधवा के लिए लगाई गई थी वो भी बंद कर दी गई है और जो गैस सिलेंडर चार सौ रुपये का मिलता था वो अब दुगनी कीमत में मिलने लगा है। तो साफ तौर पे निशाना साधते हुए ना ये कहना चाहते हैं कि बीजेपी के चलते महंगाई बढ़ती गई है और कोई भी विकास नहीं हुआ है और ना ही बीजेपी सरकार का जनता को कोई लाभ पहुंचा है। निकाय चुनाव का दौर जारी है, जिसके चलते सभी ने अपनी कमर कसनी शुरू कर दी है। सभी चुनावी मैदान में कूद पड़े हैं। उसी के साथ जनसभा को HARISH RAWAT ने संबोधित किया और HARISH RAWAT ने जनसभा को संबोधित करते हुए बीजेपी पर भी निशाना साधा। उन्होंने बीजेपी को आड़े हाथ लेते कहा कि बीजेपी की सरकार ने कोई भी काम नहीं किया है। उन्होंने कहा जनता को इसका कोई लाभ नहीं मिला है। जो कांग्रेस द्वारा जनता के हित में कार्य किए गए थे, विधवा, बुजुर्ग और महिलाओं के लिए जो पेंशन लगाई गई थी, जो सुविधाएं उपलब्ध करवाई गई थी, वो भी बीजेपी ने बंद कर दी हैं।